दोस्तों, जब भी आप इंटरनेट चलाना शुरू करते हो तो सबसे पहले जो ज़रूरत आती है वो आती है एक ईमेल आईडी की, और फिर वहाँ पे आती है कन्फ्यूज़न कि आप कौन सी ईमेल आईडी क्रिएट करो, मतलब कौन से सर्विस प्रोवाइडर की ईमेल आईडी आप यूज़ करो, जैसे कि Outlook, Gmail, Google, AOL, Zoho mail, ये सारे अलग अलग सर्विस प्रोवाइडर है। लेकिन आज हम बात करने वाले इस वीडियो में मेजर सर्विस प्रोवाइडर्स के बारे में, मतलब कि जीमेल, आउटलुक और याहू के बारे में, क्योंकि ये तीनों जो है ये मेजर हैं और सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं और सबसे ज़्यादा सेफ है। आप अदर्स पे भी जा सकते हो, सेफ सारे होते हैं ईमेल आईडीज़, लेकिन ये जो तीन है ये पॉपुलर है और ये सबसे ज़्यादा आपको स्टोरेज देते हैं, सबसे ज़्यादा फंक्शन देते हैं और क्रॉस प्लेटफॉर्म कॉम्पेटिबिलिटी देते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गैबी, आपका फेलो, और आप सबका स्वागत करता हूं इस चैनल पर जहां पे हम बात करते हैं टेक्नोलॉजी और मैनेजमेंट से जुड़ी चीज़ों के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं कि ईमेल आईडी होती क्या है। देखो, जैसे आपके घर का एक एड्रेस होता है, आप किसी पर्टिकुलर जगह में रहते हो, जैसे फिलहाल मैं मुंबई में हूं तो मेरे मुंबई के घर का एक एड्रेस है। वैसे ही आपका जो वेब होता है, इंटरनेट होता है, उस पर भी आपका जो एक एड्रेस होता है उसको बोलते हैं आपका ईमेल आईडी। और उस ईमेल आईडी के थ्रू कोई भी आप तक पहुंच सकता है दुनिया के किसी भी कोने से। उसको आपको कोई भी मैसेज भेजना है, कोई भी लिंक भेजना है, कोई भी फोटो भेजना है, वीडियो भेजना है, सारे काम वो कर सकता है इस ईमेल आईडी के थ्रू। अब बात आती है कि ईमेल आईडी जरूरी क्यों है। देखिए, जरूरी इसलिए है क्योंकि पहले के टाइम में सब कुछ मैनुअल हुआ करता था, मतलब जो भी आपको कॉन्टेक्ट लिखने थे वो आप अपनी डायरी रखते थे, उसमें लिख लिया करते थे। कोई भी आपको नोट्स लिखने थे, आपके पास डायरी होती थी, उसमें मेंशन कर लिया करते थे। कोई भी हिसाब किताब है, कोई भी इंपॉर्टेंट चीज है, वो आप एक डायरी में मेंशन किया करते थे। लेकिन ओवर the time क्या हुआ कि इंटरनेट जो है वो इतना ईजी हो गया इंटरेक्ट करने के लिए कि लोग धीरे धीरे ये मैनुअल मीडियम से हटके डिजिटल मीडियम पर शिफ्ट होने लगे, क्योंकि पेपर की जो लाइफ है वो खत्म हो जाती है, वहां पे आपने जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लिखा है वो खत्म हो जाता है। लेकिन बात करें डिजिटल मीडियम की, तो आपका जो इन्फॉर्मेशन है वो डिजिटली कहीं पर सेव है, किसी सर्वर में सेफ है, जो कभी भी खत्म नहीं होने वाला है। इसके साथ ही अगर आप कोई भी स्मार्टफोन चलाते हो तो वहां पे भी आपको ईमेल आईडी की जरूरत है। और अभी तो ऐसा हो गया कि बहुत सारे स्मार्टफोन्स ऐसे हैं जिसमें बिना ईमेल आईडी के आप उसको ऑपरेट कर ही नहीं सकते। तो यहाँ पे फिर बात आती है कि आपको चाहिए एक ईमेल आईडी। तो मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी ईमेल आईडी सबसे अच्छी है, कहाँ पे आप अच्छे से ईमेल आईडी क्रिएट कर सकते हो और कहाँ पे आप मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकते हो एक फ्री की ईमेल आईडी से। तो सबसे पहले हम बात करते हैं yahoo mail की। याहू आपको स्पेस देता है वन टेराबाइट का, और याहू में आपको कुछ सर्विस देखने को मिल जाती है, जैसे कि सिंगल याहू का अकाउंट जो है वो आप यूज कर सकते हो yahoo mail में, याहू न्यूज में, याहू फाइनेंस में, याहू वेदर में, याहू फ्लिकर में। यहाँ पे जो मेन सर्विस निकल के आती है वो yahoo mail होता है, याहू फ्लिकर होता है। फ्लिकर क्या है, बेसिकली आपका एक क्लाउड स्टोरेज है जहां पे आप अपनी सारी फोटोज अपलोड कर सकते हो, और यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है वन टेराबाइट का। देखिए, yahoo mail में छोटी से छोटी चीज भी बहुत ज्यादा इंपैक्ट करती है, क्योंकि अगर आप यूजर नेम क्रिएट करते हो और उसमें अगर आप एक डॉट लगाते हो, एक स्पेस बार मारते हो या अंडरस्कोर मारते हो, तो वो भी बहुत ज्यादा इफेक्ट करता है याहू के केस में। फॉर एग्जांपल, मेरी ईमेल आईडी है Gabby Fellow at the rate Yahoo mail dot com. यहीं पे अगर आप Gabby dot fellow at the rate Yahoo mail dot com करते हो तो वो कहीं और चला जाएगा, वो किसी और पर्सन को जा सकता है मेल। तो इसलिए आपको यहाँ पे खास ध्यान रखना है कि आप कौन सा स्पेशल कैरेक्टर अपने ईमेल आईडी में इंक्लूड कर रहे हो।
इसके बाद जो दूसरी चीज़ आती है वो आती है आउटलुक। आउटलुक बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट का है और माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से आपको आउटलुक में सिंगल आईडी से बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन के एक्सेस मिल जाते हैं। जैसे कि सबसे पहला जो होता है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, जहाँ पे आपको Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, इसके साथ ही यहाँ पे आपको स्काइप का एक्सेस मिलता है, माइक्रोसॉफ्ट ईमेल का एक्सेस मिलता है, माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव का एक्सेस मिलता है। बात करें स्टोरेज के मामले में तो माइक्रोसॉफ्ट में आपको मिलता है फाइव जीबी का स्टोरेज। तो माइक्रोसॉफ्ट में जो आपका डोमेन होता है वो होता है basically Gabby Fellow at the rate Outlook dot com. तो यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी आउटलुक डॉट कॉम से होती है और यहाँ पे भी कोई भी स्पेशल कैरेक्टर बहुत ज़्यादा मैटर करता है। अब आती है तीसरी और सबसे ज़्यादा पॉपुलर, वो आता है आपका जीमेल का अकाउंट, या फिर हम बात करें तो गूगल का अकाउंट। गूगल के अकाउंट में आपको स्पेस मिलता है ट्वेंटी फाइव जीबी का, जो कि इंक्लूड होता है आपकी सारी सर्विसेज या सारी एप्लीकेशन को एक साथ मिला के। तो यहाँ पे अगर आप गूगल का अकाउंट क्रिएट करते हो तो वो आता है आपके domain name at the rate Gmail dot com के साथ, क्योंकि उसके जो ईमेल आईडी सर्विस है वो होती है जीमेल सर्विस। फॉर एग्जाम्पल मेरी जो आईडी है गूगल पे वो है Gabby Fellow at the rate Gmail dot com. तो यहाँ पे सबसे मेन चीज़ जो है वो ये है कि यहाँ पे कोई भी स्पेशल कैरेक्टर गूगल काउंट नहीं करता है। तो अगर मैं ईमेल आईडीज़ बनाता हूँ जैसे कि Gabby Fellow at the rate Gmail dot com, Gabby dot fellow at the rate Gmail dot com, तो मतलब मैं कहीं भी डॉट लगाता हूँ तो वो गूगल इंक्लूड नहीं करता है, मतलब कि गूगल में डॉट का कोई मतलब नहीं है। तो अगर आप किसी को अपनी ईमेल आईडी बताते हो तो गैबी डॉट फेलो या Gabby Fellow at the rate Gmail dot com दोनों एक ही बात होती है। तो डॉट आप बताओ या ना बताओ कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसके साथ बात करें अदर सर्विस की, तो आपको सिंगल gmail account के साथ बाकी सर्विस मिल जाती है, जैसे कि गूगल ड्राइव मिल जाता है, गूगल फोटोज मिल जाता है, गूगल डॉक्यूमेंट्स मिल जाता है, गूगल शीट मिल जाता है, गूगल कॉन्टैक्ट्स मिल जाता है, गूगल प्लस मिल जाता है और यूट्यूब मिल जाता है। तो मेरे अकॉर्डिंग जो सबसे अच्छी सर्विस है और सबसे आसान सर्विस है वो है आपकी gmail account, क्योंकि अगर आप जीमेल आईडी बनाते हो तो आपका जो कंफ्यूजन लेवल है वो बहुत कम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा चैलेंज आता है कि जीमेल में स्पेशल कैरेक्टर का इंक्लूड ना होने की वजह से यहाँ पे जो ईमेल आईडी है वो मिलना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो अगर आप कोई कस्टम नाम चाहते हो, जैसे कि अगर मैं चाहता हूँ Gabby Fellow at the rate Gmail dot com, तो मेरे को वो ईमेल आईडी हो सकता है ना मिले, क्योंकि अगर मैं बात करूँ Gabby Fellow at the rate X Y Z dot com, तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी है कि मेरे को आउटलुक पे वो नाम मिल जाएगा। याहू पे बात करूँ तो सेवेंटी परसेंट पॉसिबिलिटी है कि सेवेंटी परसेंट मेरे को वो नाम मिल सकता है। लेकिन अगर मैं गूगल की बात करूँ तो सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट पॉसिबिलिटी है कि मेरे को मेरे हिसाब का या मेरी चॉइस का यूजर नेम मिलेगा। लेकिन इसके बाद अगर हम बात करें कॉम्पेटिबिलिटी की, तो गूगल का अकाउंट सबसे अच्छा माना जाता है, क्योंकि गूगल के अकाउंट आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन के साथ भी यूज़ कर सकते हो। आप जो मोबाइल फ़ोन, स्मार्टफोन यूज़ करते हो वो भी एंड्रॉयड बेस्ड होता है या फिर आईओएस बेस्ड होता है। अगर वो एंड्रॉयड बेस्ड है, जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा डिवाइसेज है, तो आपको और कोई ईमेल आईडी की जरूरत नहीं है। आप सिंगल आईडी अपनी जीमेल की आईडी उस एंड्रॉयड डिवाइस में डालोगे और फिर आपके पास जितने भी डिवाइस है वहाँ पर भी अगर वो सेम आईडी डालोगे तो आपके जो भी डेटा है वो आपस में सिंक होते रहेंगे। लेकिन वहीं पर अगर आप अलग अलग ईमेल आईडी बनाते हो आउटलुक या याहू की, तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि आज के टाइम ये बहुत ज़रूरी हो गया कि आपके पास एक गूगल का अकाउंट हो, क्योंकि डे टू डे लाइफ में आप यूट्यूब तो देखते ही होगे, अब गूगल मैप तो देखते ही होगे। तो अगर आप यूट्यूब गूगल मैप देख रहे हो तो उसके लिए आपको जीमेल की आईडी होनी ही बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों ये थी सारी बात ईमेल आईडी के बारे में, और उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सी ईमेल आईडी सबसे बेहतर है। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आगे फिर मिलेंगे अपनी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।